ओम नमः शिवाय, जय माता दी, राधे राधे सभी को। स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। मैं हूं आपके साथ स्मिता तिवारी। आज हम बात करने जा रहे हैं आने वाली इंदिरा एकादशी के बारे में। इंदिरा एकादशी हिंदुओं के शुभ उपवासों में से एक है, जो हिंदू अश्विन माह के कृष्ण पक्ष के एकादशी पर पड़ती है। पितृपक्ष की इंदिरा एकादशी बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। जैसे कि इंदिरा एकादशी पितृपक्ष में पड़ती है तो पितरों के लिए समर्पित पखवाड़े इसे एकादशी श्राद्ध भी कहा जाता है। इस एकादशी व्रत का मुख्य उद्देश्य पूर्वजों या मृत पूर्वजों को मोक्ष देना है, ताकि उन्हें नरक से न गुजरना पड़े। हिंदू अतीत के गलत कामों की क्षमा मांगने के लिए एकादशी व्रत का पालन करते हैं। इस दिन व्रत रखकर एकादशी का श्राद्ध और श्री हरि की पूजा कथा करने से सात पीढ़ियों के पितर पाप तो मुक्त हो जाते हैं। नरक में गए हुए पितरों का उद्धार हो जाता है। यह व्रत श्राद्ध पक्ष की एकादशी तिथि पर पड़ता है। वैसे तो एकादशी व्रत में भगवान विष्णु की पूजा की जाती है, मगर इस एकादशी के दिन भगवान शालिग्राम की पूजा होती है। शालिग्राम को भगवान विष्णु का निराकार और विग्रह रूप माना जाता है। हर साल पितृपक्ष के दौरान पड़ने वाला यह व्रत पितरों के मोक्ष के लिए भी बहुत शुभ माना जाता है। पुराणों के अनुसार इस व्रत को करने से पितरों के पाप धुलते हैं और उन्हें मुक्ति मिल जाती है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में कि इंदिरा एकादशी की तिथि कौन सी होने वाली है, पूजा का शुभ समय कौन सा होगा और व्रत को पारण करने का समय क्या होगा, साथ ही व्रत का महत्व क्या होता है और पूजा की विधि क्या होती है और इस दिन हमें भूल कर भी ऐसे कौन से कार्य हैं जो नहीं करने चाहिए, यह सारी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिख दीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले यह जानते हैं कि एकादशी तिथि की शुरुआत कब हो रही है और समाप्ति कब हो रही है। एकादशी तिथि 9 अक्टूबर 2023 को दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट पर शुरू होंगी और 10 अक्टूबर को दोपहर तीन बजकर आठ मिनट पर समाप्त हो जाएंगी। उदया तिथि में इंदिरा एकादशी व्रत 10 अक्टूबर 2023 मंगलवार को रखा जाएगा। तो अब जानते हैं कि विष्णु जी की पूजा का शुभ समय क्या है। तो विष्णु जी की पूजा का शुभ समय सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से दोपहर बारह बजकर आठ मिनट के बीच में रहेगा। तो चलिए अब यह जानते हैं कि पितृपक्ष की इंदिरा एकादशी का व्रत का पारण हमें कब करना है। तो व्रत का पारण हमें 11 अक्टूबर 2023 की सुबह छह बजकर उन्नीस मिनट से सुबह आठ बजकर उनचालीस मिनट के बीच में करना है। इस समय में गरीबों और जरूरतमंदों को अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार दान दें। इस दिन द्वादशी तिथि का समापन शाम पाँच बजकर सैंतीस मिनट पर होगा। तो इस तरीके से इंदिरा एकादशी की तिथि रहेंगी। तो चलिए अब यह जानते हैं कि इंदिरा एकादशी का महत्व क्या होता है। इंदिरा एकादशी की खास बात यह है कि यह पितृपक्ष में आती है, इसलिए इसका महत्व बढ़ जाता है। पद्म पुराण के अनुसार इस एकादशी का व्रत करने वाले व्यक्ति के सात पीढ़ियों तक के पितृ तरते हैं।
विधि पूर्वक पूर्वज के नाम पर दान किया जाए तो उन्हें मोक्ष मिल जाता है और व्रत करने वाले को बैकुंठ प्राप्ति होती है। इस दिन विधि विधान तर्पण और ब्राह्मण भोजन कराने, दान दक्षिणा देने से पितर स्वर्ग में चले जाते हैं। तो यही था इंदिरा एकादशी का महत्व। तो चलिए अब यह जानते हैं कि इंदिरा एकादशी की पूजा की विधि क्या है। इंदिरा एकादशी यानी अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को ब्रह्मा बेल में उठना है आपको। इस समय भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी को प्रणाम करें। इसके पश्चात घर की साफ सफाई करें। आप गंगा जल छिड़क कर घर को शुद्ध कर सकते हैं। दैनिक कार्यों से निवृत्त होने के बाद गंगाजल युक्त पानी से स्नान करें। अगर आसपास में कोई पवित्र नदी है तो आप आस्था की डुबकी नदी में लगा सकते हैं। इस समय आचमन कर व्रत का संकल्प ले। अब पीले रंग का वस्त्र धारण करें और सूर्य देव को सर्वप्रथम जल का अर्घ्य दे। इसके पश्चात सुविधा अनुसार पंचोपचार, दशोपचार या षोडशोपचार कर भगवान विष्णु की पूजा विधि विधान से करें। भगवान विष्णु को पीला रंग अति प्रिय है, अतः उन्हें पूजा में पीले रंग का फल और फूल अवश्य अर्पित करें। पूजा के समय विष्णु चालीसा का पाठ और मंत्र जाप करें। अंत में आरती कर सुख समृद्धि और धन वृद्धि की कामना करें। दिन भर उपवास रखें। संध्या काल में आरती अर्चना कर फलाहार करें। अगले दिन पूजा पाठ के पश्चात व्रत खोलें। तो इस तरीके से आपको पूजा की विधि करना है। तो चलिए अब यह जानते हैं कि इस दिन हमें ऐसे कौन से कार्य जो भूल कर भी नहीं करने चाहिए। एकादशी के दिन किसी भी प्रकार के तामसिक आहार का सेवन करने से बचना चाहिए। इसके साथ ही इस दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना अच्छा माना गया है। ऐसा करने से व्रत भंग का दोष नहीं लगता। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस दिन घर में झाड़ू नहीं लगाना चाहिए और न ही बाल, दाढ़ी, नाखून काटने चाहिए। एकादशी के दिन जहाँ तक संभव हो सके मौन धारण करना चाहिए। इस दिन झूठ बोलना, निंदा करना, चोरी करना, गुस्सा करना जैसे कार्यों को करने से मनाही है। ध्यान रहे, एकादशी का व्रत आप न भी रखते हो फिर भी इस दिन चावल के सेवन से परहेज करना अच्छा माना गया है। तो यही थे वो कार्य जो इस दिन भूल कर भी नहीं करने चाहिए। तो इस तरीके से आज की वीडियो में हमने आपको इंदिरा एकादशी की संपूर्ण जानकारी दे दी है जो आपके बहुत काम आएंगी। तो आज का वीडियो यही समाप्त होता है। तो जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और इस वीडियो को अपने परिजनों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। हमारे चैनल पे ऐसी वीडियो आती है। मिलते हैं अगले ऐसे किसी और वीडियो में। ओम नमः शिवाय।